हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ the Punjab State Cooperative Supply and Marketing Federation Limited में आई हुई वैकेंसी के बारे में। जैसा कि आप देख सकते हैं 227 पोस्ट हैं, काफ़ी ज़्यादा पोस्ट हैं। चलिए देखते हैं इसकी डिटेल्स। आपको यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करना है। जो फर्स्ट वैकेंसी है वो है डिप्टी चीफ अकाउंट ऑफिसर की। नंबर ऑफ पोस्ट हैं दो। इसकी रिजर्वेशन रिजर्वेशन के रिगार्डिंग जो आपको डिटेल्स मिल सकती है एनेक्सचर वन में मिल जाएगा नोटिफिकेशन के। पे स्केल है forty seven thousand six hundred initial पे, मतलब इसमें भी डीए वगैरह ऐड होगा, ये बेसिक है। क्वालिफिकेशन ये क्या मांग रखे हैं, बोल रहे हैं बीकॉम आपका फर्स्ट डिवीजन से होना चाहिए, प्लस आपके सीए या सीएमए की डिग्री होनी चाहिए और फाइव फाइव ईयर की एक्सपीरियंस भी होनी चाहिए। इसके अलावा mat past matriculation standard examination of Punjabi, या तो आपका मैट्रिक में पंजाबी होना चाहिए या फिर कोई और आप एग्जाम गवर्नमेंट का दिए हैं जिसमें पंजाबी पेपर था, ऑप्शन वगैरह कुछ भी, मतलब इनका कहने का मतलब है कि एक पंजाबी का पेपर आपका होना चाहिए, प्लस आप बीकॉम फर्स्ट डिवीजन है, सी ए सी एम ए है, फाइव ईयर का एक्सपीरियंस है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और थर्ड जो इनकी रिक्वायरमेंट है वो है knowledge of M S office is essential, यानी ये डिप्टी चीफ अकाउंट ऑफिसर के लिए दो पोस्ट जिनकी है रिक्वायरमेंट, वो बोल रहे हैं forty seven thousand six hundred के पे स्केल है, बीकॉम फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए, सी ए सी एम ए होना चाहिए, फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए और आपका एक पेपर पंजाबी का होना चाहिए, मतलब आपको पंजाबी की नॉलेज होनी चाहिए और आपको एम एस ऑफिस का नॉलेज इसेंशियल है। सेकेंड पोस्ट है सीनियर अकाउंट ऑफिसर का, यहाँ पे नाइन पोस्ट की वैकेंसी है। इसकी रिजर्वेशन की डिटेल आपको एनेक्सचर टू मिल जाएगा। पे स्केल यहाँ पे इनिशियल है forty seven thousand six hundred. यहाँ पे भी क्वालिफिकेशन डिटेल कुछ मिलता जुलता है बट थोड़ा सा डिफरेंट है। BCom first division plus C A with two year experience या BCom first division plus C M A with two, यानी वहाँ पे था कि BCom first division plus C A C M A five year experience, यहाँ पे है BCom first division C A C M A two year experience और ये पंजाबी लैंग्वेज के जो मांग रहे हो सेम है and knowledge of M S office same requirement है। थर्ड जो वैकेंसी है वो असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की है, नंबर ऑफ पोस्ट एट है। इसकी रिजर्वेशन डिटेल आपको एनेक्सचर थ्री में मिल जाएगी। पे स्केल forty four thousand nine hundred initial है। यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिफरेंट है, M com with three year experience और B com with nine year experience in government cooperative institution और रिप्यूटेड बिजनेस हाउस, और ये पंजाबी वाला सेम है। Then knowledge of M S office is essential, ये भी सेम है। फोर्थ वैकेंसी है असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की, जहाँ पे सब, सबसे अधिक वैकेंसी यहाँ पे है। जो नंबर ऑफ पोस्ट है सिक्सटी टू, इसकी रजिस्ट्रेशन की डिटेल आपको एनेक्सचर फोर में मिलेगी। पे scale thirty five thousand four hundred initial है। BCom first division at least one hundred and twenty hour course with hand on experience in the use of personal computer और information technology in the office of productivity application और desktop publication application from a government recognised institution और reputed institution which is I S O nine thousand one certified. मतलब कहने का इनका मतलब है कि आपके पास बी कॉम होना चाहिए और इतने आवर्स का जो बता रहे हैं क्राइटेरिया, यहाँ से आपके पास कंप्यूटर की डिग्री भी होनी चाहिए। ये अल्टरनेट भी दे रहे हैं, should have passed computer information technology course. मतलब बेसिकली आपका कंप्यूटर नॉलेज चेक करने के लिए बोल रहे हैं कि आपके पास कोई उसका सर्टिफिकेट होनी चाहिए। एंड ये पंजाबी लैंग्वेज का सेम है कि मैट्रिक में या कोई और पेपर आपका होना चाहिए। ये सेल्स ऑफिसर्स की है, ये हमारी काम की नहीं है। ये फील्ड ऑफिसर एंड सेल्समैन की है। देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन क्या है इसके लिए। पहली चीज़ बोल रहे हैं कि candidates will have to fill fill up online application from Markfed website. मतलब इस वेबसाइट से जाके आपको अप्लाई करना है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। कैंडिडेट्स अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको सेपरेट फॉर्म फिल करना है और सेपरेटली फी भी पेमेंट करनी है। Candidates working in government or semi government organization will have to fill online application form for the post applied and send hard copy same through proper channel to chief manager. मतलब जो गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट में काम कर रहे हैं उनको ऑनलाइन फिल तो करना ही है, प्लस उसका प्रिंट आउट लेके इस एड्रेस पर आपको सेंड करनी है जो सेक्टर थर्टी फाइव बी चंडीगढ़ का है। और आपका कोई भी सेंटर चेंज करने का रिक्वेस्ट ये इंटरटेन नहीं करेंगे। एंड एडमिट कार्ड जो होगा आपको ऑनलाइन डाउनलोड करना होगा, ये आपको पोस्ट के थ्रू नहीं सेंड करेंगे। जो इनका सिलेक्शन प्रोसेस है वहाँ पे रिटन टेस्ट होने वाला है। रिटन टेस्ट का ये आंसर की रिलीज़ करेंगे नेक्स्ट डे, और उस पर कोई अगर आपको ऑब्जेक्शन है तो आप ऑब्जेक्शन थ्री, थ्री डेज में दे सकते हैं, जिसके लिए कुछ फ़ी भी ये रखे हुए हैं। फ़ी फाइव हंड्रेड का होगा प्लस जी एस टी एटीन परसेंट। जो भी रिजल्ट होगा वो मार्कफेड की वेबसाइट पे ही अपलोड होगा। सिलेक्शन जो होगा मेरिट लिस्ट जो प्रिपेयर होगा रिटन टेस्ट के बेसिस पे, यानी यहाँ पे इंटरव्यू नहीं होने वाला है। यहाँ तक तो पढ़ के तो यही लग रहा है कि यहाँ पे इंटरव्यू नहीं हो रहा, क्योंकि ये क्लियरली लिख रहे हैं selection will made as per merit list prepared on the basis of written test only, यानी इसका मतलब है कि इंटरव्यू नहीं होने वाला है। In case of two or more candidates, मतलब अगर सेम मार्क्स आ गया दो कैंडिडेट्स के तो जिनका एज ज़्यादा होगा उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा। जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का वो है twelfth April up to five P M. यहाँ पे फ़ी इन्होंने दिया जो नॉन रिफंडेबल है, एस सी एस टी के लिए six hundred, all other category से ट्वेल्व हंड्रेड, यानी सीधा डबल है। जो एज क्राइटेरिया है eighteen year to thirty seven year रखा गया है। आपको अपने एज के अकॉर्डिंग, यानी minimum age eighteen year, maximum age thirty seven, और रिलैक्सेशन आपको एज सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग, सॉरी कास्ट सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग मिल जाएगी। और हाँ देखिए यहाँ पे इन्होंने क्लियरली लिख भी दिया कि there will be no interview, यानी सिर्फ आपका एक रिटन टेस्ट होने वाला है जो कि इंग्लिश में होगा। और यहाँ बताएं टेंटेटिव नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होने वाले हैं। तो जो लैंग्वेज टेस्ट के लिए लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी का टेस्ट होगा उसके बीस क्वेश्चन होंगे। करेंट अफेयर्स यानी जीए का टेन क्वेश्चन, मैथ्स से होंगे ten question, L R logical reasoning के भी टेन क्वेश्चन होंगे, कंप्यूटर से दस क्वेश्चन होंगे और जो आपका जॉब है उससे रिलेटेड फोर्टी क्वेश्चन होंगे। क्वालिफाइंग मार्क्स ये बता रहे हैं, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो होगा वो ऑल कैटेगरी के लिए फोर्टी परसेंट होगा। नेगेटिव मार्किंग भी ट्वेंटी फाइव परसेंट का होगा जो रॉन्ग आंसर होगा उस पर। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ है कि all examination centre should be at Chandigarh and S S Nagar Mohali, यानी चंडीगढ़ मोहाली में ही सिर्फ एग्जाम सेंटर्स होंगे आपके। और इसके लिए कोई आपको टी ए डी ए नहीं मिलेगा एग्जाम के लिए अटेंड करने के लिए। सो, यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स दी हुई है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो डेट स्टार्ट हो रही है ट्वेंटी सेकेंड मार्च से, लास्ट डेट है ट्वेल्थ अप्रैल, और जो फी पेमेंट करने की लास्ट डेट है वो सिक्सटीन अप्रैल है। रिटन टेस्ट की डेट अभी उन्होंने रिलीज नहीं की, रिलीज करेंगे बाद में। तो फ्रेंड्स ये रही वैकेंसी, अगर आप एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं इस वैकेंसी में तो अप्लाई, अप्लाई कर सकते हैं। Thank you.